की हम लोग अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, जिसमें ये फिगर दिया हुआ है। ये जो ब्लू लाइन से जो बना हुआ फिगर है, ये फिगर है हमारा। ये हम लोग ध्यान से देखेंगे तो टू पार्ट्स, दो फिगर से मिलकर बना हुआ है। एक तो रेक्टेंगल दिख रहा है हम लोगों को, ए ए ई सी डी, और दूसरा हम लोग को दिख रहा है ई सी और बी, ये दो दिख रहा है। तो हम लोग को देखिए ट्रायंगल का भी सीजी हम लोगों को पता है कहाँ पे होता है, और रेक्टेंगल का भी सीजी हम लोगों को पता है कहाँ होता है। मतलब दोनों का जी वन जी टू हम लोगों को पता हो जाएगा कहाँ होता है, लेकिन होल फिगर का बनाना है तो उसी के लिए हम लोग फार्मूला यूज करते हैं A one X one A two X two करके। यहाँ पे दो पार्ट है, तो दोनों के लिए इसका एरिया हम लोग मानेंगे, इसको एरिया को हम लोग मानेंगे ए वन एरिया है, और इसके एरिया को मानेंगे हम लोग ए टू एरिया है, ठीक है। तो ए वन एरिया इसमें इसका जो सेंटर सेंट्रॉइड जो होगा ये जी वन है, और इसका सेंट्रॉइड हम लोग कैसे डिफाइन करते हैं कि किसी रेक्टेंगल के डायगोनल का जो कटिंग पॉइंट होता है जी वन, ये डायगोनल है, diagonal cutting point G one है, यहाँ पे इसका सेंट्रॉइड हो जाएगा। ये हम लोग फाइंड आउट करने के लिए। अब इसका जो हम लोग अब यहाँ स्टार्टिंग जहाँ फिगर है उसी जो लाइन स्टार्ट हो रही है उसी को हम लोग हॉरिजॉन्टल लाइन को एक्स एक्सिस मान लेते हैं, और वर्टिकल जो लाइन है उसको हम लोग वाई एक्सिस, अपनी सुविधा के अनुसार हम लोग कहीं भी मान सकते हैं। ऐसा नहीं है कि हम लोग इसी लाइन को ही एक्स एक्सिस वाई एक्सिस माने, हम लोग यहाँ भी मान सकते हैं, यहाँ भी मान सकते हैं, कहीं मान सकते हैं, लेकिन कैलकुलेशन के पर्पज से ये ज़्यादा बेटर है, ठीक है। अब क्या करना है कि अब सेंट्रॉइड जी वन की डिस्टेंस वाई एक्सिस से एक्स वन है, एक्स एक्सिस से वाई वन है, ठीक इसी प्रकार इसके लिए भी जी टू है। और ये क्या होता है, मीडियन जो होता है ट्रायंगल का, मीडियन मतलब कि सामने वाले जो भुजा है उसको दो पार्ट में करने वाली रेखा को मीडियन बोलते हैं। और ये जो मीडियन का जहाँ पे कटिंग पॉइंट होता है इसको जी टू बोलते हैं, और ये इसके बेस से एच बाई थ्री पर होता है, तो ये बेस है इधर से एच बाई थ्री पर होगा तो इसका जितना हाइट होगा उसका एच बाई थ्री हो जाएगा। तो इधर का डिस्टेंस जो है इसको हम लोग वाई टू मानते हैं, और यहाँ से जो डिस्टेंस है उसको हम लोग एक्स टू मानते हैं। अब हम लोग को भुजा सब पता है। अब हम लोग फिर यहाँ पे एक टेबल प्रिपेयर करेंगे जिसमें फिगर बनाएंगे, फिगर के नीचे रेक्टेंगल लिखेंगे, रेक्टेंगल का एरिया निकालेंगे। तो ए ए वन जो निकालेंगे थ्री इंटू सिक्स एटीन, और इसका जो डिस्टेंस है सी जी का यहाँ से एक्स एक्स वाई एक्सिस से, मतलब एक्स डिस्टेंस है कितना रहेगा, थ्री का हाफ रहेगा, इस भुजा का हाफ रहेगा। और जो वर्टिकल डिस्टेंस जो होगा मतलब एक्स एक्सिस से जो डिस्टेंस होगा वाई, और इस भुजा का हाफ रहेगा, सिक्स बाई टू रहेगा, ठीक है। ठीक इसी प्रकार ट्रायंगल के लिए A two equal to base into height, A base three है, हाइट इसका सिक्स है, three into six by two, यहाँ से नाइन मीटर एम एम स्क्वायर आ गया। और इसका एक्स टू जो है मतलब वाई एक्सिस से दूरी, तो वाई एक्स यहाँ जो इसके लिए जो बेस मानेंगे, तो इसके लिए जो ये बेस ए है, ये बेस है इस ट्रायंगल के लिए, तो इसकी हाइट तो इतनी होगी, ये हाइट है थ्री, तो यहाँ से इसका जो डिस्टेंस होगा वो three by one by three into three मतलब वन होगा। लेकिन डिस्टेंस जो चाहिए हमको वाई एक्सिस से चाहिए, तो वन प्लस सिक्स, अब यहाँ पे हम लोग वन प्लस थ्री, तो three plus one by three into three equal to four हो जाएगा। और वाई वाला डिस्टेंस जो चाहिए तो इस बेस से चाहिए, इस बेस से हाइट का वन बाई थ्री, तो हाइट कितना है, हाइट सिक्स है, सिक्स का one by three equal to two M M. हमारे पास X one X two, A one A two, Y one Y Y one Y two सारा आ गया। तो इस प्रकार से now horizontal distance of centroid oblique distance from Y axis, मतलब जो मेन जो है जी की वैल्यू हम लोग निकालेंगे टोटल फिगर होल फिगर का, तो ऐसे करेंगे, यहाँ पे प्लस इसलिए है दोनों को क्योंकि दोनों फिगर जुड़ रहे हैं, कोई इसमें से कटआउट नहीं है, तो यहाँ से two point three three M M आ गया। सिमिलरली वर्टिकल डिस्टेंस अगर निकालेंगे सेंट्रॉयड का और डिस्टेंस फ्रॉम एक्स एक्सिस, तो ए आ जाएगा Y bar is equal to A one Y one plus A two Y two, ठीक है, यहाँ से टू पॉइंट। अब इस लोकेशन, ये जो पॉइंट है इसको हम लोग यहाँ आसानी से दिखा सकते हैं। जब ये वाई एक्सिस से थ्री के डिस्टेंस इतना है और थ्री से कम का distance two point three three है, मतलब कि ए वाली डिस्टेंस से कहीं कम ही होगी इधर कहीं, ठीक है। अब वाई एक्सिस से जो डिस्टेंस है, ठीक है, एक्स एक्सिस से थ्री का डिस्टेंस जो है यहाँ पर है, तो टू पॉइंट सिक्स सेवन इससे कहीं नीचे ही होगा, तो यहाँ टू पॉइंट थ्री थ्री चलेंगे, टू पॉइंट सेवन, तो यहाँ पे जा कर के हम लोगों को एग्जैक्ट इसका लोकेशन जी मिल जाएगा, जो टोटल फिगर का सेंटर ऑफ एरिया हो कहलाएगा, या फिर इसको बोलेंगे हम लोग सेंट्रॉयड बोलेंगे। तो इस प्रकार से ये भी कंप्लीट हुआ। Thank you.